Hello everyone, I am back with a new video. और इस वीडियो में हम वही सेम चीज़ कर रहे होंगे जो हमने पिछले दो वीडियोस में किया। सबसे पहले हमने AIIMS BSc nursing 2023 का जो एग्ज़ाम ट्वेल्थ जून को हुआ था उसका बायो का पेपर डिस्कस किया, कंप्लीट थर्टी क्वेश्चंस डिस्कस किए। अगर उस वीडियो में थोड़ा भी कुछ करेक्शन होगा किसी भी क्वेश्चन के ऑप्शंस वगैरह में, मैं कमेंट में डाल के उसको कमेंट को पिन कर दूँगी, तो आप वहाँ से चेक कर लेना, ठीक है। उसके बाद में हमने जीके सॉल्व की, जीके में भी टेन क्वेश्चन जो थे कंप्लीटली हंड्रेड परसेंट रियल थे। तो बायो और जीके हमारा परफेक्टली कंप्लीट हो चुका है। आप उसमें अपना क्वेश्चन आंसर चेक कीजिए और साथ में क्या कमेंट में डालते रहिए कि आपके कितने क्वेश्चन सही बन रहे हैं, ठीक है। अब अपन इस वीडियो के अंदर डिस्कस कर रहे होंगे chemistry, ठीक है। क्या डिस्कस कर रहे होंगे इस वीडियो के अंदर हम? chemistry. और chemistry में भी मैंने हंड्रेड परसेंट रियल लिखा है यहाँ पे। क्यों लिखा है ये हंड्रेड परसेंट रियल? क्योंकि जितने क्वेश्चंस इसमें है इस वीडियो में इंक्लूडेड है वो आए थे उस एग्जाम में, ठीक है। और इसके नीचे जो ऑप्शंस गिवन होंगे ना आपको chemistry में, जो chemistry में ही नहीं सॉरी फिजिक्स chemistry बायो जिनका भी मैंने पेपर सॉल्व करवाया है, उनमें जो ऑप्शंस गिवन होंगे वो भी लगभग सेम है जो कि एग्जाम में आए थे, ठीक है। नहीं तो क्वेश्चन तो याद रहता है, क्वेश्चन में भी क्या एक टिपिकल वर्ड याद रह जाता है। जैसे कि कोई क्वेश्चन आया तो उसका मुझे ऐसे याद है कि एल्डोल कंडेंसेशन पे क्वेश्चन आया था, अब ये नहीं पता मुझे कि क्या क्वेश्चन आया था, रिएजेंट पूछा है, प्रोडक्ट पूछा है, तो वो वाली चीज़ है ना। थोड़ा उसको देखेंगे तो आपको समझ आएगा कि उसी चीज़ की वजह से थोड़ा सा पेपर का लेवल चेंज हो सकता है ना, ऐसे लगता है हमें ऑप्शंस की वजह से। तो इसमें वो सब चीज़ें इंक्लूडेड है, आप ध्यान से देखो वीडियो, और जिसने एग्ज़ाम दिया था वो अपना स्कोर चेक करो। और अच्छा, एक और चीज़, जिस जिन जिन लोगों ने एग्ज़ाम दिया था और वो अभी ये वीडियो देख रहे हैं, तो अगर आपको लगता है कि ये पेपर रियल है, है ना, बिल्कुल आप एग्ज़ाम दे के आए हो तो आपको पता है कि किस टाइप के क्वेश्चंस आए थे, तो प्लीज़ एक बार ये चीज़ कमेंट कर देना कि हाँ ये वाला पेपर रियल है, हमने जो एग्ज़ाम दिया था तब यही क्वेश्चंस आए थे, ठीक है। ताकि ये थोड़ा बताता है कि जो इसमें वीडियो में कंटेंट अवेलेबल है वो कितना जेन्युइन है, ठीक है। चलो स्टार्ट करते हैं। अब मैंने आज तो बहुत ज़्यादा ही बोल दिया। फर्स्ट क्वेश्चन है आपका, first artificial sugar is. First artificial sugar कौन सी थी? देखो आर्टिफिशियल शुगर चार टाइप की थी, एस्पार्टेन, एलिटेम, सैकरिन, सुक्रालोज, जिसमें से फर्स्ट आर्टिफिशियल शुगर है आपकी सैकरिन, ठीक है। सैकरिन आपका करेक्ट आंसर जाएगा। सुक्रालोज क्या काम आता है? सुक्रालोज आता है, मतलब काम नहीं आता, सबके एक स्पेशल पॉइंट था ना सारे शुगर्स में, जिसमें सुक्रालोज का क्या था, सुक्रालोज और सैकरिन में ही कंफ्यूज हो सकते हो आप अगर आपने पढ़ा हुआ है तो। इसका आंसर सैकरिन जाएगा। और सुक्रालोज था कि आप इसको कुकिंग टेम्परेचर के ऊपर यूज़ कर सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन था नेम रिएक्शन पे, ये बहुत ईजी क्वेश्चन था। नेम दिस रिएक्शन, ये रिएक्शन है आपकी, इसमें आपको बेंजीन के ऊपर ये वाली स्ट्रक्चर लगाई हुई है, है ना। और इसमें देखो सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, आपका जो रिएजेंट है वो क्या है, P D B A S O four H two के प्रेजेंस में, ठीक है। ये आपका रिएजेंट है और आपके पास जो बना वो एक क्या बना, एक बेंजोइक एसिड बना है ना, जो प्रोडक्ट बन गया है वो Benzoic acid, sorry benzoic acid नहीं है, ये कीटोन है, सॉरी एल्डिहाइड है, मैं भी क्या बोल रही हूँ, एल्डिहाइड बना है प्रोडक्ट में, ठीक है। तो इससे आपका एल्डिहाइड बन गया। वैसे आपको इतना देखना भी नहीं पड़ता अगर आपको रिएजेंट पता है। P D B S O four H two ये रिएजेंट कहाँ यूज़ किया जाता है, कब होता है, जिसमें हाइड्रोजनेशन होता है, ये रोजनमंड रिएक्शन में यूज़ किया जाता है, ठीक है। इसका करेक्ट आंसर होगा रोजनमंड, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका ये था, है ना, जिसके अंदर आपको कहा गया है कि इसका I U P S C name बताना है ना। मैंने इसमें क्वेश्चन नहीं दिखाया, पर इसमें क्वेश्चन ऐसा था कि आपको I U P S C name लिखना है इसका, है ना। ये स्ट्रक्चर जो है इसका I U P S C name बताओ, ठीक है। अब देखते हैं अपन इसमें वेज पे और डैश पे। देखो वेज और डैश में किसको कह रही हूँ, ये है आपका वेज और ये है आपकी डैश वाली स्ट्रक्चर्स, ठीक है। ये है आपका क्लोरीन ग्रुप और एक है आपका ओ एच हाइड्रोक्सी या फिर अल्कोहल ग्रुप जिसको आप कहते हो। अब देखो क्लोरीन और अल्कोहल में सबसे पहले हम प्रायोरिटी डिसाइड करेंगे इन दोनों में से। तो क्लोरीन और अल्कोहल में प्रायोरिटी ज़्यादा किसकी होती है, अल्कोहल की। तो ऑब्वियसली ये आपका क्या होगा, मेन ग्रुप होगा। तो अब बाकी चीज़ें हटाते हैं अपन। अब देखो अपने कार्बन की लाइन कौन सी होगी, सीरीज़ कौन सी होगी, है ना, वो होगा आपका। सबसे पहले इसको मैंने दिया नाम फर्स्ट कार्बन, ये मेरा सेकंड कार्बन, ये मेरा थर्ड कार्बन, सॉरी ये मेरा फोर्थ कार्बन हुआ, और ये यहाँ पे वेज के एंड में जो है वो मेरा फिफ्थ कार्बन हो गया, ठीक है। ध्यान से देख लो, है ना। अब मैं बता रही, फर्स्ट कार्बन, ये सेकंड कार्बन, ये थर्ड कार्बन, ये फोर्थ कार्बन और ये फिफ्थ कार्बन, है ना। ये हो गई आपकी एक लॉन्गेस्ट चेन। ध्यान से देखा, वापस कार्बन बता देती हूँ कौन सा कौन सा किसको नंबरिंग दी है मैंने। फर्स्ट कार्बन ये वाला, दूसरा कलर यूज़ कर लेती हूँ पता लग जाएगा। फर्स्ट कार्बन ये वाला, सेकंड कार्बन ये वाला, थर्ड कार्बन ये वाला है, फोर्थ कार्बन ये वाला है और फिफ्थ कार्बन जो है ये ये वाला है जो इस डैश वाले हिस्से में प्रेजेंट है, ठीक है। अब हमने देखा इसको हम क्या नाम देंगे, टू थ्री क्या है, टू और थ्री पे क्या है, मिथाइल है, और फोर पे क्या है, क्लोरो। अब मिथाइल पहले लिखोगे या क्लोरो, सी पहले आता है अल्फ़ाबेट में, तो क्या हो जाएगा नाम, four chloro two three di methyl pentanoic pentanol, है ना, four chloro two three di methyl pentane one, और ये रहा आपका ऑप्शन बी जो है वो करेक्ट आंसर जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं अब हम। ये है आपका नेक्स्ट क्वेश्चन कि आपने इसको हीट किया है किसके प्रेजेंस में, सोडा लाइम के प्रेजेंस में। सोडा लाइम के प्रेजेंस में आप हीट करते हो तो क्या होता है, ठीक है। ये एक टाइप का कार्बोक्सिलिक एसिड का सॉल्ट है ना, एन ए आ गया, सी ओ ओ एन ए। तो आप किसी को सोडा लाइम के प्रेजेंस में इनको हीट करते हो तो इसका हो जाता है डी कार्बोक्सिलेशन, मतलब यहाँ से ये सी ओ टू जो है ये हट जाएगा, ये एन ए तो वैसे ही हट जाएगा, ये सी ओ माइनस बचा, इसमें से ये सी ओ टू हट जाएगा, तो यहाँ पे ये जो है आपकी प्रोपेन बन के निकलेगी, ठीक है। सोडा लाइम के प्रेजेंस में ये चीज़ होता है, बस डीकार्बोक्सिलेशन होता है, एक नंबर कम कार्बन से क्या, कार्बन की क्या बन जाती है, चेन बन जाती है नॉर्मल, है ना। तो आपका आंसर इसमें क्या होगा, बी आपका करेक्ट आंसर जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। आपको किसी भी क्वेश्चन में डाउट हो तो आप एक बार कमेंट सेक्शन में डाल देना, मैं पक्का रिप्लाई कर दूंगी, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है वाटर सोल्यूबल विटामिन इज़. ये क्वेश्चन क्या पता नर्सिंग वालों का फेवरेट ही है क्या। इससे पहले यूपी बीएससी नर्सिंग का एग्जाम हुआ, उसमें भी ये वाला क्वेश्चन आया था। इसके अलावा आता रहता है ये क्वेश्चन, आर यू एच एस में भी आया था पिछले साल। देखो वाटर सोल्यूबल विटामिन कौन सा है, ए है, बी है, डी है या ई है। Water soluble, water soluble vitamin होते हैं विटामिन बी एंड सी, ये दोनों ही वाटर में सोल्यूबल होते हैं। बाकी ए डी, ए डी ई के ये चारों जो होते हैं वो वाटर में इनसोल्यूबल होते हैं, वो फैट में या फिर वैसे होता है। तो आपने वाटर सोल्यूबल विटामिन को कौन सा आ गया आपका, बी ऑप्शन आ गया करेक्ट। इसमें इतना एक्सप्लेन करने की ज़रूरत ही नहीं है, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, what is I U P S C name of, ये आपको स्ट्रक्चर दे रखा है, ठीक है, ये जो है आपको स्ट्रक्चर दे रखा है जिसमें देखो, अब देखो इसमें एक चीज़, कार्बोक्सिलिक एसिड वाला ग्रुप है यहाँ पे सी ओ एच और यहाँ पे है आपका कीटोन, है ना। अब देखो प्रायोरिटी में कार्बोक्सिलिक एसिड पहले आता है या कीटोन, कार्बोक्सिलिक एसिड, ये मेजर ग्रुप हो गया ना आपका, मेजर फंक्शनल ग्रुप कौन सा है, कार्बोक्सिलिक एसिड। तो चेन किसके हिसाब से बनेगी, कार्बोक्सिलिक एसिड के हिसाब से, है ना। नंबरिंग कहाँ से स्टार्ट करोगे, जहाँ से कार्बोक्सिलिक एसिड को कम नंबर मिलेगा। तो हमारी जो मेजर चेन होगी वो यही तो होगी, कार्बन की जो मेजर चेन होगी वो यही होगी। नंबरिंग कर लेते हैं, कार्बोक्सिलिक को मैंने वन दिया, इस वाले कार्बन को, इसको मैंने टू दिया, इसको थ्री, इसको फोर, इसको फाइव और इसको सिक्स दिया, ठीक है। अब देखो क्या हो जाएगा, फाइव। अब देखो कीटोन के लिए प्रीफिक्स में क्या यूज़ करते हैं, सफिक्स की अलग बात है, सफिक्स तो आप कार्बोक्सिलिक के लिए यूज़ करोगे क्योंकि ये आपका मेजर ग्रुप है। अब कीटोन के लिए आप प्रीफिक्स में क्या यूज़ करोगे, कीटोन के लिए हम प्रीफिक्स में दो प्रीफिक्स यूज़ कर सकते हैं, एक हम कर सकते हैं ऑक्सो, या फिर दूसरा हमारा क्या होता है, दूसरा प्रीफिक्स क्या होता है, कीटो। ऑक्सो और कीटो के अलावा कीटो दोनों में से आप एक प्रीफिक्स यूज़ कर सकते हो इसके लिए। तो अब देख लो फाइव क्या है, फाइव ऑक्सो या फिर फाइव कीटो। फाइव के ऊपर आपके पास ये रहा ना, यहाँ पे कीटोन प्रेजेंट है, तो फाइव ऑक्सो या फाइव कीटो बोल दो आप। फाइव ऑक्सो बोला मैंने अगर, फाइव ऑक्सो, और ये क्या हो गया आपका, hexanoic acid, hexane one oic acid या फिर हेक्सेनोइक एसिड, कौन सा ऑप्शन जाएगा, फर्स्ट ऑप्शन जाएगा आपका, ठीक है, ये आपका करेक्ट आंसर होगा, है ना। अब इसमें कंफ्यूज इसलिए हो सकते हो आप क्योंकि देखो इसमें ऐसे था कि ऑक्सो दिया हुआ था एक ऑप्शन में, और आपको ये कंफ्यूजन हो सकता है वहाँ पे एग्जाम के टाइम पे कि कीटो कब यूज़ करते हैं और ऑक्सो कब यूज़ करते हैं, है ना। क्या पता इसमें ऑक्सो लगाना है, यहाँ पे ऑक्सो लगाना है या कीटो लिखना है यहाँ पे, इस चीज़ में आप कंफ्यूज, कंफ्यूज हो सकते हो। तो अगर जो इसमें कंफ्यूज हुआ है ना तो उसने शायद none of these option tick कर दिया होगा ये सोच के कि कीटो आएगा, है ना, क्योंकि उसमें था ये नन ऑफ दीज ऑप्शन भी था और ये ऑप्शन भी था। इन दो ऑप्शन में मैं श्योर हूँ कि ये दोनों ही ऑप्शन थे, ठीक है। तो आपका फर्स्ट जो है वो करेक्ट आंसर जाएगा क्योंकि कीटो और ऑक्सो दोनों आप यूज़ कर सकते हो, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, correct order of metallic character is.
ये क्वेश्चन अपना पीरियोडिक टेबल से है, जिसमें देखो क्या है, मेटालिक कैरेक्टर का करेक्ट ऑर्डर बताना है। अब देखो आपको ये चीज़ पता होगा, अगर आप पीरियोडिक टेबल में राइट से लेफ्ट जाओगे तो आपका जो मेटालिक कैरेक्टर है वो डिक्रीज़ होता है, है ना। और अगर आप पीरियोडिक टेबल में ऊपर से नीचे जाओगे तो आपका जो मेटालिक कैरेक्टर है वो इंक्रीज़ होता है। क्या होता है, इंक्रीज़ होता है। ये चीज़ पता है ना, राइट टू लेफ्ट जाओगे तो डिक्रीज़ होगा, अप टू डाउन आओगे तो क्या होगा, मेटालिक कैरेक्टर इंक्रीज होगा, है ना। अब हम देखते हैं इसमें क्या क्या ऑप्शन में अपने पास बोरोन है, एल्यूमिनियम है, मैग्नीशियम है, पोटेशियम है। अब इनको अपन देखो पीरियोडिक टेबल में कैसे, ये चीज़ ध्यान रखना, राइट टू लेफ्ट जाओगे, राइट टू लेफ्ट जाओगे तो डिक्रीज, अप टू डाउन आओगे तो इंक्रीज होगा, है ना। अब अपन देखते हैं किस तरह से, यहाँ पे आता आपका कुछ यहाँ पे आएगा, जैसे पोटेशियम आ गया, फिर पोटेशियम के बाद में यहाँ पे आता है मैग्नीशियम, फिर इसी पीरियड में आ जाता है एल्यूमिनियम, ये तीनों सेम पीरियड में आ गए, और ये आ गया बोरोन जो है मैग्नीशियम के ऊपर, ये अलग ग्रुप में आ जाता है, ठीक है। अब देखा हमने यहाँ से यहाँ जा रहे हो तो आपका मेटालिक कैरेक्टर है जो वो डिक्रीज़ हो रहा है, तो सबसे ज़्यादा किसका होगा, पोटेशियम का, फिर मैग्नीशियम का, फिर एल्यूमिनियम का, ठीक है। अब हम देखते हैं बोरोन का ज़्यादा होगा या इन तीनों का, तो ऊपर से नीचे आओगे तो आपका मेटालिक कैरेक्टर क्या हो रहा है, इंक्रीज़ हो रहा है, इंक्रीज़ हो रहा है मतलब बोटोन, बोरोन का मेटालिक कैरेक्टर क्या है, कम है, मैग्नीशियम ज़्यादा मेटालिक है एज़ कंपेयर टू बोरोन, तो सबसे ज़्यादा कौन होगा, पोटेशियम, फिर मैग्नीशियम, फिर एल्यूमिनियम, और फिर बाद में आप, आपका जाएगा बोरोन। तो आपका करेक्ट आंसर जो है वो डी जाएगा, ठीक है। आगे बात समझ, इजी क्वेश्चन था, एनसीईआरटी में है, एग्जाम्पल भी है ये, और क्वेश्चन वैसे दिया भी हुआ है जहाँ पे मेटालिक कैरेक्टर को समझाया हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, sorry, hybridization of B R F five is, B R F five का हाइब्रिडाइजेशन क्या होता है, देखो क्या है, बी आर एफ फाइव में क्या होता है, पाँच तो इसके पास बॉन्ड पेयर है, फाइव बॉन्ड पेयर्स है, और ब्रोमीन के पास कितना है, एक लॉन पेयर है, ठीक है, एक लॉन पेयर है और पाँच बॉन्ड पेयर है B R F F five के अंदर ब्रोमीन के पास। तो आपका हाइब्रिडाइजेशन क्या होता है, bond pair plus lone pair, five plus one कितना हो गया सिक्स, तो अगर सिक्स आएगा आपका नंबर तो हाइब्रिडाइजेशन क्या हो जाएगा, S P three D two हो जाएगा, ठीक है। आपका सी जो होगा करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है number of lone pair in S F four and B R F five, है ना, एक ही क्वेश्चन था, नंबर ऑफ लोन पेयर कितना होगा एस एफ फोर में और बी आर एफ फाइव के अंदर लोन पेयर कितने होंगे। अभी हमने हमने बी आर एफ फाइव देखा, उसमें कितना लोन पेयर होता है, वन होता है ना। देखो कैसे होता है बी आर एफ फाइव, ये हो गया आपका ब्रोमीन, है ना। हम ये तो आपको पता होगा फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, इनके क्या होता है वैकेंट ऑर्बिटल में सेवन, मतलब लास्ट लास्ट वाले में सेवन होते हैं, तो इसमें फाइव बॉन्ड, इसने पाँच बॉन्ड बना लिए तो दो क्या हो गए इलेक्ट्रॉन रह गए, तो ये इसने क्या बना लिया, ये एक लॉन पेयर है। एस एफ सिक्स में सल्फर में क्या होता है, six one two three four five six, जिसमें इन चार इलेक्ट्रॉन ने किसके साथ, फ्लोरीन के साथ बॉन्ड बना लिया, तो इसके पास भी एक लॉन पेयर बचा, ठीक है। तो बी आर एफ फाइव और एस एफ फोर दोनों में ही क्या होता है, एक एक लॉन पेयर होता है। आपका सही आंसर क्या जाएगा, बी जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन ये था। अच्छा, इसके ऑप्शन नहीं लाई हूँ मैं क्योंकि ये फिजिकल का क्वेश्चन है ना, डेटाबेस है तो ऑप्शन कैसे याद होंगे, ठीक है। लेकिन इतना पता है मुझे कि यही सेम डेटा था, इसके लिए मैं श्योर हूँ। तो समझ रहे हो आपकी कितना रियल है, इसमें आपको क्वेश्चन का डेटा भी वही मिल रहा है जो आपके एग्जाम में आया था, फिजिकल में वो चीज़ हो रही है। देखो 10 gram N A O H is in 200 millilitre solution, find molarity. Molarity निकालना है मुझे। मोलैरिटी किसका, 10 ग्राम N A O H present है 200 मिलीलीटर सोल्यूशन के अंदर, है ना। 10 ग्राम N A O H present है 200 मिलीलीटर सोल्यूशन के अंदर। मोलैरिटी क्या होता है, number of moles, number of moles upon volume, ठीक है। मिलीलीटर में दिया हुआ है तो इसको हम किससे, 1000 से मल्टीप्लाई कर देते हैं, है ना। ये होता है number of moles of N A O H कैसे निकालोगे, गिवन मास कितना है इसका 10 अपॉन मॉलिक्यूलर वेट कितना आता है, 40 आता है शायद, आई गेस, है ना। कैलकुलेट कर लेते हैं। एन ए, एन ए ओ एच का होत-, अ, सोडियम का होता है 23, इसका होता है 16 और इसका होता है 140 आता है, ठीक है। हम्म। थर्ट फोर्टी हो गया तो वन बाई फोर तो हो गया आपका नंबर ऑफ मोल। देखो ये, ये आप सॉल्व कर लेना, ईजी है, मैं बता देती हूँ फिर भी एक बार मेरे साइड से ना। नंबर ऑफ मोल की जगह आप क्या लिखोगे, वन बाई फोर लिखोगे, one by four into volume आपका कितना है 200, तो ये कट जाएगा 5 टाइम्स और ये हो जाएगा फाइव बाई फोर, तो आपका आंसर आ जाएगा one point, one point two के समथिंग, ठीक है, ऐसा कुछ आ जाएगा, है ना। ईजी क्वेश्चन था, एक बार सॉल्व कर लेना, सिंपल है बहुत, सिर्फ फॉर्मूला लगाना है, number of moles upon volume. Next question पे चलते हैं। Correct order of melting point is, melting point का करेक्ट ऑर्डर बताना है और आपको ये दिए हुए हैं एलिमेंट्स, है ना। ये किसके हैं, आर्गन, नियॉन, क्रिप्टॉन, जीनॉन, ये किसके एलिमेंट होते हैं, नोबल गैसेस होती है, ठीक है। नोबल गैसेस से कुछ भी है, एटॉमिक साइज इंक्रीज होगा तो आपका मेल्टिंग पॉइंट क्या होता जाएगा, इंक्रीज होता जाएगा, एटॉमिक नंबर के प्रोपोर्शनल होता है। तो ऊपर से नीचे जाओगे आप अगर, तो आपका एटॉमिक साइज क्या होता है, इंक्रीज होता है। आप अगर एक ग्रुप में ऊपर से नीचे जाओगे, है ना, एटीन्थ ग्रुप में नोबल गैस वाले में आप ऊपर से नीचे जाओगे तो आपका एटॉमिक नंबर जो है वो डिक्रीज़ होगा। अगर atomic number decrease, oh, sorry, atomic size जो है वो इंक्रीज़ होगा, और अगर एटॉमिक साइज इंक्रीज़ हो रहा है तो आपका मेल्टिंग पॉइंट भी क्या हो रहा है, इंक्रीज़ हो रहा है। तो सबसे कम किसका हो जाएगा, सबसे ज़्यादा हो जाएगा आपका रेडो, रेडॉन का मेल्टिंग पॉइंट इंक्रीज़ हो रहा है। इसमें ऑप्शन ऐसे दिया हुआ क्यों नहीं है, सबसे ज़्यादा हो जाएगा आपका रेडॉन का, फिर आपका होगा जीनॉन का। अरे एक सेकेंड रुको, मुझे ऑप्शन कुछ ठीक नहीं लग रहा है। देखो जैसे ऊपर से नीचे आते हैं तो आपका एटॉमिक नंबर जो है वो, एटॉमिक साइज जो है वो इंक्रीज होगा, एटॉमिक नंबर भी इंक्रीज होगा, पर वो चीज़ नहीं दिख रही। एटॉमिक साइज इंक्रीज होगा, एटॉमिक साइज इंक्रीज होगा तो आपका मेल्टिंग पॉइंट भी क्या होगा, इंक्रीज होगा। अब देख लो सबसे ऊपर क्या आता है, हीलियम आता है नोबल गैसेस में, है ना। फिर हीलियम के बाद में क्या आता है, नियॉन, फिर आता है आपका आर्गन, फिर आता है क्रिप्टॉन, फिर आता है जीनॉन, फिर आता है रेडॉन, है ना। तो आपका सबसे ज़्यादा जो क्या कहते हैं उसको, मेल्टिंग पॉइंट किसका होगा, जो सबसे नीचे होगा, सबसे ज़्यादा मेल्टिंग पॉइंट होगा, तो आपका रेडॉन का मेल्टिंग पॉइंट सबसे ज़्यादा होता है। फिर आता है जीनॉन का। अब इसको ऑप्शन से मैच करते हैं, मुझे ऐसे फील हुआ जैसे ऑप्शन गलत है, है ना। फिर आता है क्रिप्टॉन का, फिर आता है आर्गन का। देख लो रेडॉन, जीनॉन, क्रिप्टॉन, आर्गन, ये वाला है ना ऑप्शन बी, सॉरी है ना, मैं थोड़ा सा कंफ्यूज हो गई थी इसमें क्योंकि मुझे लगा ऑप्शन मैच नहीं कर रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है order, correct order of electronegativity का करेक्ट ऑर्डर बताना है। नाइट्रोजन, फॉस्फोरस, आर्सेनिक, एंटीमनी, है ना, ये सब। देखो इसमें क्या है, ये पी ब्लॉक का है, पी ब्लॉक वाले में आता है ना, इलेक्ट्रोनेगेटिव क्या है, नाइट्रोजन सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है, फिर उसके बाद में क्या आता है, फॉस्फोरस आता है, फिर एंटीमनी आता है, फिर बिस्मथ आता है, है ना। तो इसमें जो है ये करेक्ट ऑप्शन जाएगा, electronegativity down to the group क्या हो रही है, डिक्रीज हो रही है। लेकिन इसमें अगर ये वाला ऑप्शन आपको नहीं दिया होता, अगर ये वाला ऑप्शन नहीं दिया होता और ये वाला ऑप्शन होता और बाकी कुछ ऑप्शन होते, तो आपका ये वाला ऑप्शन भी करेक्ट हो जाता, क्योंकि इनमें पॉइंट वन का ही फ़र्क होता है, फॉस्फोरस में और आर्सेनिक में पॉइंट वन का ही फ़र्क होता है। लेकिन शायद ये वाला ऑप्शन था तो आपका ये ऑप्शन करेक्ट जाएगा, ठीक है। और अगर ये वाला ऑप्शन नहीं था तो आपका ये वाला ऑप्शन करेक्ट जाएगा, ठीक है। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या हो रही है, down to the group decrease हो रही है, बस इतना ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है what which of the following is not an isotope of hydrogen. Hydrogen के आइसोटोप कितने होते हैं, तीन होते हैं, तीन आइसोटोप होते हैं, प्रोटियम, ड्यूटीरियम, ट्राइटियम। तो प्रोटियम भी है, ड्यूटीरियम भी है, ट्राइटियम भी है, ये तीसरा क्या ऑप्शन आ गया। ये ऑप्शन में मैं थोड़ा कंफ्यूज थी कि ब्यूटाइरियम बताया है उन्होंने या यूनिनियम, तो यूनिनियम था शायद वहाँ पे ऑप्शन में, तो ये आपका जो है रॉन्ग होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। How many moles of C H four are required to produce one hundred ten gram of C O two by combustion. Combustion से सी एच फोर, देखो कंबशन वाली रिएक्शन में क्या होता है, सी एच फोर ये तो आपका क्या है, एल्केन है, और इससे आपने सी ओ टू बना दिया, यहाँ पे आपने क्या किया, कुछ ऑक्सीजन मॉलिक्यूल लिए और यहाँ से एच टू ओ भी बाहर निकला है, ठीक है। अब हमें ऑक्सीजन और इनसे तो कुछ करना नहीं है, लेकिन जितने number of moles of carbon combustion reaction में number of moles of carbon, sorry moles क्या रही हूँ, नंबर ऑफ मोल जो होता है एल्केन का वही सेम होता है, उतने ही मोल कितने, किसके निकल जाते हैं, सी ओ टू के, क्योंकि नंबर ऑफ कार्बन सेम रखना है ना हमें रिएक्शन को बैलेंस रखने के लिए। तो आप देखो अब कहा है कि सी एच फोर कितना चाहिए वन हंड्रेड टेन ग्राम कार्बन बनाने के लिए, ठीक है, सी ओ टू बनाने के लिए। तो ये वन हंड्रेड टेन ग्राम है, तो इसके नंबर ऑफ मोल्स निकाल लेते हैं अपन। गिवन वेट कितना है one hundred ten upon molecular weight C O two का कितना होता है, फोर्टी फोर होता है, ठीक है। तो ये आ जाएगा इलेवन टेन अपॉन फोर, ठीक है, तो ये आ जाएगा आपका टू पॉइंट फाइव, है ना, two point five moles of C O two, C O two आए, तो जितने मोल सी ओ टू के होंगे उतने ही मोल आपको क्या चाहिए होगा, सी एच फोर चाहिए होगा, रिएक्शन बैलेंस्ड होना चाहिए ना। तो इसका आंसर कितना जाएगा, टू पॉइंट फाइव जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं अब हम।
ये है which of the following is most stable carbocation. सबसे स्टेबल कार्बोकेटायन कौन सा है? सबसे पहले आपको ये दिया हुआ है, देखो कार्बोकेटायन की स्टेबिलिटी क्या होती है, थ्री डिग्री सबसे ज़्यादा स्टेबल, फिर टू डिग्री, फिर वन डिग्री। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि थ्री डिग्री में पॉजिटिव एटम जो है उसको, जो कार्बोकेटायन आपका पॉजिटिव वाला, उसको इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप्स क्या होते हैं, ज़्यादा जुड़े होते हैं। थ्री डिग्री है मतलब तीन तरह के, तीन कार्बन से अटैच्ड है ना, तो इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप ज़्यादा होते हैं तो उसकी स्टेबिलिटी जो है वो बढ़ जाती है, ठीक है। इसलिए अब इसमें कोई थ्री डिग्री का, ये तो वन डिग्री है आपका, ये टू, टू डिग्री, ये भी वन डिग्री है, सॉरी वन डिग्री है, ये है, ये वाला है टू डिग्री, ये है थ्री डिग्री, तो आपका करेक्ट आंसर जो है वो सी जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अब हम। नेक्स्ट क्वेश्चन है which is non reducing sugar. Non reducing sugar कौन सी है इसमें से? सुक्रोज जो है वो आपकी नॉन रिड्यूसिंग शुगर है, पता होगा आपको सुक्रोज क्या है, नॉन रिड्यूसिंग शुगर है। सुक्रोज क्या होता है, अल्फा डी ग्लूकोज और बीटा डी फ्रक्टोज इनका पॉलीमर होता है, ठीक है। इससे कोई वो नहीं है, बस सीधा सीधा है। नॉन रिड्यूसिंग शुगर कौन सा है आपका, सुक्रोज हो गया। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं हम। Select order of, select correct pair of bond order. Bond order का करेक्ट पेयर बताना है, जिसमें हमें एनओ दिया हुआ, एनओ प्लस दिया हुआ है, सीओ दिया हुआ है, ओ टू टू माइनस दिया हुआ है। बाकी ऑप्शंस में भी यही तीन ऑप्शन है, एक में ओजोन भी दिया हुआ है, ठीक है। इसमें हमें बॉन्ड ऑर्डर, बॉन्ड ऑर्डर मतलब ये एक तरह से होता है नंबर ऑफ बॉन्ड्स जो उनके बीच में प्रेजेंट है, उसको आप बॉन्ड ऑर्डर्स कहोगे, ठीक है। तो अब देखो एनओ प्लस का देख लेते हैं अपन क्या होता है, एन ओ पॉजिटिव, इसमें देखो ओ पॉजिटिव जो है वो तीन बॉन्ड बनाता है। ऑक्सीजन में क्या होता है, जो आपका सिर्फ ऑक्सीजन आया तो ये डबल बॉन्ड बनाता है, ओ पॉजिटिव आया तो ये ट्रिपल बॉन्ड बनाता है, और अगर ओ नेगेटिव आया तो ये जो है ये सिंगल बॉन्ड बनाता है। ऑक्सीजन में ये फंडा याद रखो, है ना। तो सीधा सीधा नाइट्रोजन ट्रिपल बॉन्ड और ये, ये कुछ इस तरह से जुड़े होते हैं। देखो एनओ में, एनओ पॉजिटिव में नाइट्रोजन जो है ये ऑक्सीजन के साथ ओ पॉजिटिव के साथ कुछ इस तरह से जुड़ा होता है, तो इसके अंदर बॉन्ड ऑर्डर आपका क्या आ जाएगा, थ्री आ जाएगा। एनओ का थ्री आ गया। फिर नेक्स्ट अपन देखते हैं सीओ, मतलब कार्बन मोनोऑक्साइड का है ना, तो सी ओ ये एक दूसरे से डबल बॉन्ड से जुड़े होते हैं, तो इसका बॉन्ड ऑर्डर कितना आ जाएगा, टू आ जाएगा। कार्बन मोनोऑक्साइड का बॉन्ड ऑर्डर आ गया टू, एनओ प्लस का आ गया थ्री। अब अपन नेक्स्ट देखते हैं ओ टू टू माइनस का, इसमें क्या होता है, एक ओ नेगेटिव जुड़ा होता है दूसरे ओ नेगेटिव से सिंगल बॉन्ड से, ठीक है। तो इसमें आ जाएगा ओ टू टू माइनस का आ जाएगा वन। तो अब चेक कर लो ऑप्शन में एन ओ टू का, एन ओ प्लस का थ्री किस में दिया हुआ है, सी ओ का टू किसमें दिया हुआ है, जैसे एन ओ प्लस का जो है थ्री है, ये वाली इसमें सही है, लेकिन सी ओ का थ्री नहीं होता, सी डबल बॉन्ड ओ से जुड़ा होता है, और ओ टू टू माइनस का वन होता है, ये सही है। सी ओ का टू होता है, हाँ टू होता है, एन ओ का ये होता है ये। अच्छा इसमें ऑप्शंस गलत है, ठीक है ना, थोड़ा ऑप्शन ठीक कर लो आप, यहाँ पे टू आएगा, है ना, हो गया। अब इसको ये आपका क्या होगा, करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं अब हम, सॉरी नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये नेम रिएक्शन पे बेस्ड है, N A O H, H three O, और ये इसके प्रेजेंस में आपको दिया है, ये देख के ही आपको पता लग जाना चाहिए कि कौन सी रिएक्शन है, ये कैनिजारो रिएक्शन है, क्योंकि इसमें देखो यहाँ पे आपका कार्बोक्सिलिक एसिड बन रहा है, सी ओ एच ग्रुप है, ये रहा इसके ऊपर है ना, कार्बोक्सिलिक एसिड बन रहा है, किसके वजह से बन रहा है, ये एल्डिहाइड ग्रुप से बन रहा है, तो ये कौन सी रिएक्शन है आपकी, कैनिजारो रिएक्शन है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं अब हम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which defect equal number of cation and anion are missing from the lattice. Lattice से किस डिफेक्ट में कैटायन और एनायन जो है इक्वल नंबर में मिस हो जाते हैं। देखो फ्रैंकल, फ्रैंकल में क्या होता है, आपके लैटिस के अंदर जो डिफेक्ट है, मतलब मान लो एक लैटिस है, लैटिस के अंदर जो एक कैटायन या एनायन है वो गायब तो हो जाएगा, लेकिन अंदर वो लैटिस में ही प्रेजेंट होगा, ठीक है, वो अपनी पोजीशन छोड़ देता है बस। ये चीज़ किस में होती है, शॉटकी में होती है कि आपका जो कैटायन या एनायन है वो क्या होता है, एबसेंट ही हो जाता है लैटिस से, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं अब हम। Galvanic cell is also known as, देखो इसके ऑप्शन थोड़े से डिफरेंट थे, है ना, फिर मुझे पता लगा ये कि यहाँ पे इसमें लेक्लेंचे की जगह पे और भी कुछ ऑप्शन था। गैल्वेनिक सेल का दूसरा नाम पूछा है, अब मैं इसका सीधा सीधा बताती हूँ। गैल्वेनिक सेल का नाम होता है फ्यूल सेल भी गैल्वेनिक सेल को कहते हैं, वोल्टेक सेल भी गैल्वेनिक सेल को कहते हैं, ठीक है। तो इसमें यहाँ पे वोल-, वोल्टाइक सेल आंसर जाएगा और यहाँ पे आपके पास एग्जाम में यहाँ पे फ्यूल सेल ऑप्शन प्रेजेंट था, ठीक है। तो आपका आंसर क्या जाता है, फ्यूल सेल जाता है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं अब हम। नेक्स्ट क्वेश्चन है T I C L four plus M G is equals to M G C L two plus T I. T I और एम जी जो है दोनों ही मेटल है, इसमें टाइप ऑफ रिएक्शन बताना है, रिएक्शन किस टाइप का है। एम जी भी मेटल है और टी आई भी मेटल है। एम जी ज़्यादा रिएक्टिव है इसलिए एम जी ने किस क्या कर दिया, टी आई को रिप्लेस कर दिया, जिससे M G C L two और टी आई बन गया। तो ये क्या हो गई आपकी मेटल डिस्प्रपोर्शन रिएक्शन हो गई, ठीक है। आप, आपका आंसर जाएगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखते हैं, सॉरी सेम क्वेश्चन आ गया है ना। अब देखते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपका है, what is the similarity between diamond and graphite. Diamond और ग्रेफाइट में क्या सिमिलैरिटी है? बोथ आर सॉफ्ट, बिल्कुल गलत ऑप्शन, दोनों सॉफ्ट थोड़ी ना होते हैं। ग्रेफाइट होता है सॉफ्ट तो डायमंड तो हार्ड होता है। बोथ आर कंडक्टर नहीं, ग्रेफाइट और डायमंड दोनों ही कंडक्टर नहीं होते हैं। नेक्स्ट है आपका both are network of carbon connect connecting with covalent bond, ये तो बिल्कुल सही बात है, दोनों ही कार्बन के नेटवर्क होते हैं, कार्बन से बने हुए होते हैं, कनेक्टेड होते हैं। ग्रेफाइट में क्या होता है, एक इलेक्ट्रॉन फ्री रह जाता है जब, जबकि डायमंड में नहीं रहता है, लेकिन ये बात हमें करेक्ट लग रही है। नेक्स्ट और देख लेते हैं, बोथ आर इंसुलेटर, तो ये भी गलत हो गया, आपका ऑप्शन क्या है, सी करेक्ट ऑप्शन जाएगा, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, what is similarity between diamond and graphite. Diamond और ग्रेफाइट में क्या, अरे सेम क्वेश्चन आ गया वापस, सॉरी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अब हम, which is characteristic of की कीमो कीमो एब्जॉर्प्शन, केमी एब्जॉर्प्शन, ये एड्जॉर्प्शन का टाइप है, ठीक है। इसमें क्या होता है, देखो क्या क्या पूछा है आपको, सिमिलैरिटी पूछा है। एब्जॉर्प्शन फ्रॉम मल्टी लेयर बिल्कुल नहीं होता, इसका मल्टी लेयर्स में एब्जॉर्प्शन होता है क्या? इसमें तो सीधा एब्जॉर्प्शन होता है, बॉन्ड ही बना लेता है वो अंदर, जिस सरफेस के ऊपर एब्जॉर्प्शन हो रहा है उसके अंदर पूरी तरह से धस धस जाता है। तो हमें इसका क्या बताना है, कैरेक्टरिस्टिक जो है ये नहीं है, है ना। फर्स्ट तो गलत हो गया। सेकंड देखो, एब्जॉर्प्शन इज स्पेसिफिक, एब्जॉर्प्शन जो है वो इसमें स्पेसिफिक होता है, बिल्कुल स्पेसिफिक होता है, ये ऑप्शन सही जाएगा मेरे हिसाब से। नेक्स्ट देखते हैं अपन एक बार, नो स्पेसिफिसिटी इज रिक्वायर्ड, नहीं स्पेसिफिक होता है तो ये गलत हो गया। नेक्स्ट आ गया आपका एब्जॉर्प्शन इज रिवर्सिबल, नहीं इरिवर्सिबल प्रोसेस होता है, ठीक है। तो आपका आंसर आ जाएगा बी। मैंने कहा ना बॉन्ड ही बना लेता है वो, तो इसलिए इरिवर्सिबल प्रोसेस होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which of the following is correct geometry, किसकी ज्योमेट्री करेक्ट? देखो C H B R three की ट्राइगोनल प्लेनर होती है क्या, देख लेते हैं, चेक कर लेते हैं। सी है, यहाँ पे एक एच जुड़ गया आपका, बी आर जुड़ गया, बी आर जुड़ गया और बी आर जुड़ गया, तो क्या ये ट्राइगोनल प्लेनर है? बिल्कुल भी नहीं, ये तो क्या है, टेट्रागोनल ज्योमेट्री है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, सी ओ टू, क्वेश्चन कह रही है ऑप्शन पे, C O two, C O two की वी शेप होती है क्या? यार ये भी गलत लग रहा है मुझे तो। C double bond O, C double bond O, C O two तो लीनियर होता है, इसमें कोई लोन पेयर भी नहीं है, वी शेप कैसे हो जाएगा, है ना। ये भी गलत है, ये पहले दोनों ऑप्शन गलत आ गए, ये भी गलत है, ये भी गलत है। नेक्स्ट देखते हैं, बी एफ थ्री की ट्राइगोनल प्लेनर होती है क्या? बिल्कुल सही लग रहा है। बी एफ थ्री जो होता है वो ट्राइगोनल प्लेनर होता है। देखो कैसे, ये रहा आपका बोरोन, इसके तीन ही तो इलेक्ट्रॉन है, तीनों से फ्लोरीन बॉन्ड बॉन्ड बना लेगा, फ्लोरीन के साथ शेयर हो जाएंगे, तो ये तीन इलेक्ट्रॉन वाला बन गया। क्या है ये, ट्राइगोनल प्लेनर स्ट्रक्चर है। तो आपका करेक्ट आंसर क्या जाएगा, सी जाएगा। नेक्स्ट ऑप्शन में ये दे रखा है एच टू एस, ये लीनियर होता है, लीनियर नहीं होता, ये बेंट शेप होता है, इसका वी शेप होता है, क्योंकि इसके अंदर क्या आ जाता है, सल्फर के पास लोन पेयर है ना, इस वजह से वो उनका रिपल्शन होता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which of the following following formula of a compound, मतलब ये आपको नेम दिया हुआ था और इससे आपको बताना है कि ये कौन सा कोऑर्डिनेशन कंपाउंड का फार्मूला है, है ना, मतलब कौन से कोऑर्डिनेशन जो फार्मूले दिए हुए हैं उसका नाम है ये, I U P S C name है ना। देखो क्या नेम है, आयरन थ्री, इसका मतलब जो आयरन आपका ब्रैकेट से बाहर है उसका जो ऑक्सीडेशन स्टेट है वो प्लस थ्री होना चाहिए। हेक्सा साइने साइनिडोफेरेट है ना, आयरन थ्री हेक्सा साइनिडोफेरेट, जिसके अंदर ये भी थ्री होना चाहिए और जो आपके बॉक्स के अंदर आया उसका भी क्या होना चाहिए, प्लस थ्री होना चाहिए। देखो प्लस थ्री आने के लिए क्या चाहिए, इसमें ये तो प्लस टू इसके ऊपर माइनस टू चल जाएगा तो एफ ई जो हो जाएगा वो आपका प्लस टू हो जाएगा। तो पहला ऑप्शन तो गलत हो गया क्योंकि इसमें हमें आयरन का फर्स्ट वाले आयरन का जो ब्रैकेट से बाहर है उसका ऑक्सीडेशन स्टेट थ्री चाहिए। देखो इसमें एफ ई थ्री, ये वाला ऑप्शन पढ़ रही हूँ मैं, दूसरा वाला F E three F E C N six. अब देखो ये थ्री जो है इन इसको जब डिसोसिएशन करोगे तो आप तो ये क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा एफ ई प्लस थ्री बन जाएगा और ये F E C N six जो है इसके ऊपर माइनस थ्री आ जाएगा, ठीक है। तो आपका करेक्ट आंसर यही जाएगा, बी जो होगा आपका करेक्ट आंसर होगा। बी की नेमिंग करोगे तो आपके पास यही नाम आएगा, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं अब हम, बहुत कम क्वेश्चन बाकी है। By which process water moves through a semi permeable membrane, कौन सा प्रोसेस होता है, ऑस्मोसिस होता है। ये सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन लगी होती है, इसमें वाटर के क्या होता है, मूवमेंट होता है, इसमें कोई एनर्जी रिक्वायर्ड नहीं होती। इस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, ऑस्मोसिस कहते हैं। डिफ्यूजन नहीं होता है, डिस्टिलेशन नहीं होता है, डिफ्यूजन तो गैसेस का होता है, है ना। नेक्स्ट पे चलते हैं, कंपेयर करवाना है हमें साइज। देखो ये वाला क्वेश्चन मुझे लग रहा है कहीं ना कहीं बहुत से लोगों ने छोड़ दिया होगा क्योंकि इसमें जो ऑर्डर है ये याद नहीं रहता कि ये डब ये डी ब्लॉक में है, सिक्स पीरियड सिक्स पीरियड के एलिमेंट्स है, ठीक है। ये ऑर्डर जिसको याद होगा उसका ठीक हो गया हो गया, नहीं तो नहीं हुआ होगा। कम ईजी था क्वेश्चन क्योंकि साइज कंपेयर करवाना है, साइज हमें पता है राइट टू लेफ्ट जाएंगे तो डिक्रीज होगा, लेकिन ये इतने सिक्स्थ पीरियड के एलिमेंट किसको याद रहता है? इतने दूर के एलिमेंट याद नहीं रहते ना कि कहाँ प्रेजेंट है। इसका असली ऑर्डर ये होता है, सबसे पहले डब्ल्यू आता है, फिर आर ई, फिर आई आर, फिर ओ एस, है ना। देखो इनके नाम भी नहीं पता है मुझे, याद नहीं है, क्योंकि ये बहुत वैसे वाले एलिमेंट्स हैं ना कि कौन याद रखता है। हम तो हाइड्रोजन, हीलियम, लिथियम लेके फिर बाद में नोबल गैसेस ये सब याद रखते हैं। डी ब्लॉक की थोड़ी ना, डी ब्लॉक की भी फर्स्ट सीरीज, सेकंड सीरीज, ये तो थर्ड सीरीज से आया है, ठीक है। तो आपका इसमें करेक्ट आंसर ए जाएगा, जिसमें आपको क्या कंपेयर करवाना था, साइज कंपेयर करवाना था। साइज जो है आप राइट टू लेफ्ट जाओगे तो आपका डिक्रीज होता है ना, और अप टू डाउन आते हैं आप तो आपका साइज़ क्या होता है, इंक्रीज होता है, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। ये क्वेश्चन शायद आई गेस लास्ट क्वेश्चन है। मैं chemistry में 29 क्वेश्चंस मिले हैं मुझे, एक क्वेश्चन जो है वो नहीं मिल पाया, पता नहीं वो कौन सा क्वेश्चन है। अगर आप लोगों को याद आता है तो आप कमेंट सेक्शन में बता देना मुझे, है ना। ये है order of configuration of O two according to M O T, molecular orbital theory जो है इसके अकॉर्डिंग कॉन्फिग्रेशन जो होता है ओ टू का, उसका एनर्जी का ऑर्डर बताना है आपको, ठीक है। ये है sigma two S, sigma star two S. अब देखो इसमें हम पहले अपने हिसाब से लिख लेते हैं। ओ टू जो है, ओ टू इसमें क्या है, सिक्सटीन से ज़्यादा इलेक्ट्रॉन है, फोर्टीन से ज़्यादा इलेक्ट्रॉन है, सिक्सटीन इलेक्ट्रॉन है ना, तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन जो है वो ग्रेटर देन फोर्टीन है, तो इसके लिए ऑर्डर क्या होता है, सिग्मा टू एस आएगा पहले, फिर सिग्मा स्टार टू एस आएगा। मैं जो बोल रही हूँ उस पर ध्यान दो लिखने से ज़्यादा। फिर क्या आएगा, पाई टू पी एक्स और pi two P Y equal होंगे, फिर sigma star two P X आएगा, बाद में पाई स्टार वाले आएंगे, ठीक है। ये इस तरह से ऑर्डर देख लो कौन सा है, sigma two S sigma star two, पहला ही ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है, पहला ही आपका करेक्ट आंसर होगा, है ना। हो गया। बाकी एक जो क्वेश्चन बचा है वो मैं, मुझे नहीं मिल पाया, कोई बात नहीं है, मेमोरी बे-, मेमोरी बेस्ड पेपर है तो 29 क्वेश्चन मिल गए हैं, तो ये भी बहुत बड़ी बात होती है। आप ढूंढना, अगर आप लोगों को मतलब आ-, आपको अगर याद रहता है किसी को भी कि वो कौन सा क्वेश्चन था, तो मैं कमेंट कर देना आप, मैं उस कमेंट को पिन कर दूँगी, ठीक है, ताकि आपका chemistry का भी पेपर कंप्लीट हो जाएगा। वैसे ऑलमोस्ट कंप्लीट है, 28 29 क्वेश्चन करवाना कंप्लीट के बराबर ही तो है, मेमोरी बेस्ड है ना कम्प्लीटली। बाकी शायद मैं जल्दी ही फिजिक्स का वीडियो भी ले आऊँगी, लेकिन फिजिक्स के लिए थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा आपको। मेरा फिजिक्स में मुझे इतने क्वेश्चंस मिल नहीं पाए हैं, ज़्यादा से ज़्यादा 15-20 क्वेश्चन है, तो या तो मैं उसका पीडीएफ अपलोड कर दूंगी टेलीग्राम चैनल पे, आप टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना, टेली मी स्लैश Khushi। और अगर फिजिक्स का वीडियो सोल्यूशन ही चाहिए आपको तो ठीक है, मुझे आप कमेंट कर देना, मैं अपलोड कर दूँगी, ठीक है। Thank you so much.